जय हिंद। इस वीडियो में लोग visesh infotechnics, जिसको mps infotech के नाम से जाना जाता है, इसके बारे में बात करेंगे। देखिए, इस स्टॉक में पिछले एक माह से कोई हलचल नहीं हो रहा है। लगभग एक माह से देखें तो एक कंसोलिडेटेड रेंज में ही ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। और अब खबर ये आई है कि सेबी ने इसको एएसएम लिस्ट में डाल दिया है, एएसएम स्टेज वन में। तो सेबी ने एएसएम लिस्ट में इसको क्यों डाला उसके ऊपर बात होगी। साथ में यह भी बताऊंगा कि अब हमारी आगे की स्ट्रेटजी क्या होगी, हमें इसमें बने रहना चाहिए या निकल जाना चाहिए। देखेंगे यह जो कंपनी है mps infotechnics, इसी को visesh infotechnics के नाम से भी जाना जाता है। एनएसई और बीएसई पर दोनों के प्राइस थोड़े अलग अलग हैं। समझिए, ये जो कंपनी आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है और आईटी सेक्टर में भी देखेंगे तो बेसिकली दो तीन सेगमेंट से जुड़ी हुई है। जैसे आईटी सर्विस और सॉल्यूशंस तो प्रोवाइड करती है, सॉफ्टवेयर भी बनाती है और उसके अलावा देखेंगे तो टेलीकॉम सर्विस से भी थोड़ी बहुत जुड़ी हुई है। और सबसे मजेदार बात यह है कि कंपनी रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी कदम रख चुकी है। तो एक बात तो तय है कि रिन्यूएबल एनर्जी की जब हम बात करते हैं तो फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से कंपनी काफ़ी सही है। अब देखिए, इसका मार्केट कैप है लगभग चार सौ बावन करोड़, यानी कि यह एक माइक्रो स्मॉल कैप कंपनी इसको कह सकते हैं। और share price देखिए एक रुपया बीस पैसा है। आप ग्राफ में देखेंगे तो इसमें तो हल्का तेजी दिखा रहा है, लेकिन रियल में इसमें कोई तेजी नहीं देखने को मिल रही है, क्योंकि पिछले एक माह से देखें तो इस कंपनी का share price एक कंसोलिडेटेड रेंज में ही ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। लगभग एक रुपया पंद्रह पैसा से लेकर एक रुपया चालीस पैसा, इसी के बीच में इस कंपनी का share price पिछले एक माह से रह रहा है। तो जब तक इस कंसोलिडेशन रेंज से बाहर नहीं निकलेगा तब तक इसको वास्तविक तेजी हम नहीं कह सकते हैं। और सामान्यतः होता यह है कि इससे बाहर निकलने के बाद उसमें तेजी आती है, यानी कि ऊपर की तरफ ही जाता है। अब आगे क्या होगा देखते चलिए। फिलहाल चार अप्रैल के दिन जब मार्केट बूम पर था तो उस दिन इसमें करेक्शन भी अच्छा खासा देखने को मिला और चार अप्रैल के दिन से share price थोड़ा डाउन की तरफ जा रहा है, आप ग्राफ में देख सकते हैं। अभी समझिए, सेबी ने इसको एएसएम लिस्ट में डाल दिया है। अब सेबी ने इसको एएसएम लिस्ट में क्यों डाला, यह बात समझ से परे है। सामान्यतः उसी स्टॉक को सेबी एएसएम लिस्ट में डालता है या जीएसएम लिस्ट में डालता है जिसमें अच्छी खासी तेजी देखने को मिलती है, जब स्टॉक काफ़ी तेजी से भाग रहा हो। लेकिन यहाँ तो एक माह से देखेंगे तो कंसोलिडेशन रेंज में यह पड़ा हुआ है, सुस्त पड़ा हुआ है। ऐसे में अभी इस कंपनी को एएसएम लिस्ट में डालने की क्या जरूरत है, यह मेरे समझ से परे है। और दूसरी बात यह है कि मार्केट भी इन दिनों अभी दो दिन से तो देख रहे हैं डाउन ही जा रहा है, तो इसकी वजह से भी share price में कुछ खास मूवमेंट देखने को नहीं मिला। अब यहाँ समझिए, हाई लगा चुका है एक रुपये पचहत्तर पैसा का और ये हाई लगाया है जनवरी में। अब समझिए, होता क्या है कि कोई भी स्टॉक जब अच्छा खासा हाई लगा लेता है तो थोड़ा सा डाउन जाता है, इसलिए इसमें पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको याद होगा अगर इस कंपनी का share price पाँच पैसा से उठना शुरू हुआ था और पाँच पैसा से एनएसई पर तो बीस परसेंट का अपर सर्किट लगा था, तो लगातार और अपर सर्किट पर अपर सर्किट चलते गए और पाँच पैसा से बढ़कर प्राइस हो गया एक रुपये पचहत्तर पैसा। यहाँ तक जाने के बाद डाउनफॉल शुरू हुआ और फाइनली अभी भी देखेंगे तो ज़्यादा नहीं टूटा है शेयर, एक रुपया बीस पैसा आपके आसपास है, इसको कुछ ज़्यादा डाउनफॉल नहीं कहेंगे। अब समझिए, कंसोलिडेशन रेंज में होने के बावजूद एक सप्ताह का इसका रिटर्न लगभग दस परसेंट के आसपास हुआ है। हालांकि एक माह में देखेंगे ओवरऑल तो लगभग सिर्फ पाँच परसेंट का रिटर्न है। अच्छी बात यह है कि एक माह का रिटर्न निगेटिव में नहीं है और बाकी छः माह का रिटर्न पाँच सौ परसेंट और एक साल का रिटर्न एक हज़ार पचास परसेंट तो है ही। ये रिटर्न आगे भी इस कंपनी में मिल सकता है, इसमें पोटेंशियल है। जैसा कि मैंने कहा कि इसका जो बिजनेस मॉडल है उसके हिसाब से तो कंपनी ठीक है, फंडामेंटल कैसा उसके बारे में मैं थोड़ा सा एक झलक आपको आगे बता दूंगा। यहाँ समझिए वॉल्यूम भी देखेंगे तो पिछले एक दो दिन से कुछ अच्छा खासा ही दिखाई दे रहा है, एक दिन में ग्यारह करोड़, दो दिन में भी ग्यारह करोड़। लेकिन अगर एक माह का इसका वॉल्यूम देखें तो सिर्फ एक माह में छः करोड़ वॉल्यूम क्रिएट हुआ है। हालांकि वॉल्यूम अब धीरे धीरे बढ़ रहा है, तब तक सेबी ने इसको एसएम लिस्ट में डाल दिया। अब आगे क्या होगा आप समझते चलिए। देखिए इसका जो रेजिस्टेंस लेवल रहेगा एक रुपये तीस पैसा और दूसरा रेजिस्टेंस लेवल एक रुपये पैंतालीस पैसा। अब देखिए यह जो स्टॉक कई दिनों से कंसोलिडेशन रेंज में है, आप देखेंगे एक रुपये चालीस पैसा से ऊपर नहीं जा रहा है, अर्थात अगर एक रुपये पैंतालीस पैसा के लेवल को यह पार कर जाता है तो अपने कंसोलिडेशन रेंज से बाहर निकल जाएगा। और समझिए इसका जो सपोर्ट लेवल एक रुपये पंद्रह पैसा है। अब समझिए एक रुपया पंद्रह पैसा को तोड़कर अगर ये नीचे आता है इसकी संभावना कम है, क्योंकि कंसोलिडेशन रेंज से जब बाहर निकलता है कोई स्टॉक वो सामान्यतः ऊपर ही जाता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि यहाँ रेजिस्टेंस लेवल पर आप ध्यान दीजिए, अगर रेजिस्टेंस लेवल एक रुपया पैंतालीस पैसा को ब्रेक करता है सबसे पहले तो कंसोलिडेशन रेंज से बाहर निकलेगा, उसके बाद शेयर प्राइस ऊपर जाने लगेगा। और आर एस आई अभी पैंतालीस, तो अगर ओवरऑल बात करें तो आर एस आई को तो ऊपर ही जाना चाहिए, लेकिन चूंकि अभी कंसोलिडेशन रेंज में इसका यह स्टॉक और दूसरा सेबी ने इसको एस एम लिस्ट में डाल दिया है तो अभी कुछ स्पष्ट रूप से कहा नहीं जा सकता है कि यह आर एस आई नीचे आएगा कि ऊपर जाएगा। ओके, अब समझेंगे इसके पास कर्जा है पच्चीस करोड़ पंद्रह लाख का और यह कर्ज देखिए धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है, तो यह चिंता की बात है। दूसरी बात, रिजर्व है कंपनी के पास बासठ करोड़ छियालीस लाख का, लेकिन कंपनी का रिजर्व क्वार्टर टू क्वार्टर घट रहा है, यानी कि कम होते जा रहा है। असेट्स है कंपनी का चार सौ बानवे करोड़ का, लेकिन असेट्स भी देखेंगे तो पिछले कई सालों से असेट्स में धीरे धीरे गिरावट हो रहा है। ओवरऑल बात करें तो फंडामेंटल कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग या अच्छा होते हुए नहीं दिख रहा है। हालांकि क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने दीजिए, क्वार्टर फोर के रिजल्ट में अगर प्रॉफिट अच्छा होता है, उसमें कर्जा कम होते हुए दिखता है, तब फंडामेंटल के हिसाब से इसमें बने रहना भविष्य के लिए सही होगा। फिलहाल अभी कुछ कहना मुश्किल है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी बीस पॉइंट तीन नौ प्रतिशत के आसपास है और डी आई ए वाले तो इसमें है नहीं, सिर्फ पब्लिक की हिस्सेदारी है लगभग उनासी पॉइंट छः एक, लगभग मान लीजिए अस्सी परसेंट के आसपास की हिस्सेदारी है। अब अगर ओवरऑल बात करें इस स्टॉक में हमें करना क्या है तो देखिए कम से कम क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक आप इसमें बने रहिए। अगर आपका स्टेक इस कंपनी में है और मान लीजिए अगर आप लॉस में है, फिर भी आप क्वार्टर फोर के रिजल्ट का इंतजार कीजिए। अगर रिजल्ट अच्छा आता है तो शेयर में पक्का इसमें उछाल देखने को मिलेगा, हल्का तेजी तो जरूर देखने को मिलेगी। तो अगर आप इसमें से निकलना चाहेंगे तो वहाँ पर बेच के निकल जाएगा। और वैसे भी लॉस में बेच के निकलने की सलाह मैं नहीं देता हूँ, लॉस में है तब तक बने रहे जब तक आपको प्रॉफिट ना हो जाए। जिंदगी में कभी ना कभी तो स्टॉक ऊपर जाएगा ही जाएगा। और वैसे भी इतना बुरा स्टॉक नहीं है, जो बिजनेस मॉडल है उसके हिसाब से इसको स्ट्रॉन्ग स्टॉक, स्टॉक हम कह सकते हैं। फंडामेंटल बहुत अच्छा नहीं है तो पेनी स्टॉक का फंडामेंटल सामान्यतः अच्छा नहीं होता है और पेनी स्टॉक फंडामेंटल की बदौलत उतने नहीं चलते जितने मार्केट में उसकी डिमांड कितनी, उसकी हाइप कितनी, कितने लोग उसके शेयर्स को बाई कर रहे हैं, इसके बदौलत चलते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।